नमस्कार दोस्तों, मैं अविनाश श्रीवास्तवा। आज मैं फिर से azarbaijan और armenia के war पे बात करना चाहूँगा, conflict part2। जैसा कि आप देख रहे हैं, अभी azarbaijan और armenia में काफ़ी भीषण yudh चल रहा है, भीषण war चल रही है अभी, जिसमें दोनों एक दूसरे पे भारी पड़ रहे हैं। कभी azarbaijan armenia पे भारी पड़ता है तो कभी armenia azarbaijan पे भारी पड़ता है। हाँ, लेकिन कल armenia के लगभग 3600 सैनिक मारे जा चुके हैं और azarbaijan के 1500, जिसमें से armenia के 2000 नागरिक मारे जा चुके हैं और azarbaijan के लगभग 700 नागरिक मारे जा चुके हैं। armenia के साथ अभी कोई भी देश पूरे तौर तरीके से नहीं खड़ा है, लेकिन azarbaijan के साथ पाकिस्तान और तुर्की एकदम साथ आ चुके हैं खुलेआम, और तुर्की और पाकिस्तान azarbaijan में आतंकी भी भेज रहे हैं और हथियार भी दे रहे हैं azarbaijan को, जिसके चलते armenia अभी थोड़ा सा वीक पड़ा है और azarbaijan के मुकाबले। हाँ, लेकिन आप एक बात तो जानते ही होंगे, खरगोश कितनी भी तेज चल ले, लेकिन कछुआ जब धीरे ही धीरे चलता है तो वो खरगोश को आगे जाके पीछे कर देता है, हरा देता है। तो मेरा यही मानना है कि भले armenia अभी वीक पड़ रहा हो, थोड़ा कमजोर पड़ रहा हो, लेकिन आगे जाके ये जो war है armenia ही जीतेगा, ये मेरा प्रेडिक्शन है। और armenia के साथ काफी सारे देश भी आने वाले हैं आगे जाके, जिसमें अमेरिका और रशिया, ये दोनों जो जानी दुश्मन एक दूसरे के, ये दोनों एक साथ आ जाएंगे। America, Russia, Japan, France, England, it means Britain, England, ये सब देश एक साथ आएंगे, जिसमें बाद में जाके भारत भी मिलेगा और जुड़ेगा। अभी तो नहीं, इंडिया ने अभी अपने कोई भी पत्ते क्लियर नहीं किए हैं, साफ नहीं किए हैं। हाँ, लेकिन बाद में जाके इंडिया भी मिलेगा और जुड़ेगा armenia के, armenia के साथ। तो यही कहना है मेरा, ये जो war चल रहा है अब आगे भीषण yudh में तब्दील हो चुका है, जो आगे जाके Worldwar3 का भी रूप ले सकता है।
मुझे तो ऐसा लगता है कि Worldwarpart3 हो सकता है, क्योंकि इधर एक फ्रंट पे चाइना इंडिया और एक फ्रंट पे इंडिया पाकिस्तान, मतलब इंडिया दो फ्रंट पे युद्ध करने के लिए तैयार है चाइना और पाकिस्तान के साथ। अगर armenia को भारत की जरूरत पड़ती है तो यहाँ के जो प्राइम मिनिस्टर हैं श्रीमान नरेंद्र मोदी जी, वो armenia को जरूर सपोर्ट करेंगे, ऐसा मेरा मानना है, मेरा विश्वास है। क्योंकि armenia के साथ भारत के रिश्ते काफ़ी अच्छे हैं, काफ़ी बेहतर और काफ़ी बुलंद है, क्योंकि armenia के थ्रू ही इंडिया तुर्की को काउंटर कर सकता है, टर्की को, जो कि आजकल टर्की इंडिया के खिलाफ काफ़ी कुछ बोलता है और पाकिस्तान को सपोर्ट करता है। लेकिन आप एक चीज़ देखिए, ये दो दिन के अंदर बहुत सारे मासूम जाने जा चुकी हैं इस War में, और ये दोनों तरफ से जा, जा रही हैं जाने। Armenia के कितने सारे tanks और फाइटर प्लेन्स तबाह हो चुके हैं, और azarbaijan के भी कितने सारे tanks और फाइटर प्लेन तबाह हो चुके हैं, और यूएवी ड्रोन्स भी तबाह हो चुके हैं, क्योंकि इस War में ड्रोन्स का काफ़ी यूज किया जा रहा है। ड्रोन्स से ज़्यादा लड़ाइयाँ हो रही हैं अब, क्योंकि ये सुविधाजनक होता है और ड्रोन्स में कोई आदमी या मैन नहीं बैठते हैं, वो विदाउट मैन होता है, वो एक तरह से रोबोटिक होता है और एक सेंटर में बैठ के उस ड्रोन को हैंडल किया जाता है। तो ड्रोन से ज़्यादा वार हो रहे हैं, जिसमें azarbaijan के काफ़ी सारे ड्रोन्स को मार गिराया गया है। इसलिए ये युद्ध देखिए अभी आगे कितना दिन तक चलता है और ये वर्ल्ड War में तब्दील होता है या ना होता है, नहीं होता है, ये तो देखना पड़ेगा आगे जाके। और जहाँ तक सवाल रहा इंडिया का, तो इंडिया armenia के साथ एक करार किए हुए है हथियार सप्लाई का, जिसमें स्वाति राडार भी देना है इंडिया को armenia को, मतलब इंडिया स्वाति राडार armenia को देगा और बहुत सारे मशीन गन्स और बहुत सारे मिसाइल्स भी देगा। तो देखिए आगे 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 देखिए होता है क्या, इस War का रिजल्ट क्या आता है, कौन जीतता है। ऐसा मेरा तो मानना है, जो शुरू में जो वीक पड़ता है वो आगे जाके काफ़ी बुलंद हो जाता है, काफ़ी मजबूत हो जाता है। तो मुझे ऐसा लगता है कि आगे जाके armenia इस War को जीतने वाला है। धन्यवाद।